अच्छा हुआ अधिनी दीदी जी का मैं धन्यवाद दूंगा कि बारा तारीक को सपा बसपा और हमारे सहयोगी दनों का गड़बंदन हो गया लोग सोचते ते गड़बंदन नहीं होगा बारा तारीक को गड़बंदन हुआ देश में खुशी की लहर दौड़ गई और आज की जो रैली है इसका संदेश जब देश में जाएगा देश की जनता भी फैसा लेने के लिए तयार हो जाएगी अभी अभी साल नया आया है हमने आपने नजाने कितनों को बढ़ाई दी होगी नये साल की अभी जब तारीक बदली नया साल आया हमने आपने सबने खुशी मनाई एक दूसरे को बढ़ाई दी सोचो कभी ये बदलाव आया और देश में नया प्रधान मंत्री आ जाए तो कितनी खुशी होगी हमें और आपको मिल करके वो लोग कहते हैं कि इतने लोग हैं इनके पास इतने मुख्मन प्रधान मंत्री के दाबेदार हैं कभी कभी हमें चड़ाने के लिए ये भी कहते हैं इनके पास दूले बहुत हैं कौन बनेगा हम तो कहते हैं अगर हमारे पास दूले जादा हैं जो जनता ते करेगी वही बनेगा और पहले भी बना है फिर एक बार नया प्रधान मंत्री बनेगा हम पे तो इतने हैं, हम आप से पूचते हैं जो फेल हो गए जिनोंने देश को निरास कर दिया, जिनोंने जनता को धोका दिया, जिनोंने छल किया, जिनोंने सजिश की सडेंध किया, समाज में नफरत फैलाई उसके अलावा अगर कोई दूसरा नाम भाती जनता पाड़ी पर हो तो वो बता दें कि आप पर दूसरा नाम कौन सा है इस नाम ने निराश कर दिया है देश को और फिर ये तो अभी कम दलों का गड़बनन है अभी तो जादे दलों का गड़बनन नहीं है हमने तो आप से सीखा है आपने गड़बनन करके सरकार मनाई तो हम लोगों ने भी ये देश की खुबसूरती को एक मंच पे ला करके एक खुबसूरत गुलदस्ता बनाने का खाम किया है अभी तो हम पे बहुत गुंजाइश है आप पे चालिस गड़बनन है चालिस गड़बनन के साथ साथ जैसे जैसे चुनाओ करीब आ रहा है आप और लोगों से भी गड़बनन कर रहे हो सीवी आई से एडी से लेकिन हम तमने मिलकर के जनता से गड़बनन कर लिया है और लोगतंत में जो जनता ते करती है वही फैसला होता है इसलिए मैं आप सबसे आज के दिन एतिहास एक दिन आप से अपील करने आया हूं कि उत्तप देश और पूरे देश ने मन बनाया है अभी हम से पहले तमिल्लाडू के नेता बोल ले थे सोचो तमिल्लाडू में खाता नहीं खुलेगा बीजे बीका और सपा पसपा रेल्डी और हमारे सेयोगी दल मिल गए उस दिन से भाजपा में बैठक हो रही है बैठक के बाद बैठक हो रही और वो सोचने के आकरकार उत्तपदेज में एक सीट कैसे जीती जाए अभी बंगाल बिहार जारखन अगर तमिल्लाडू जीरो कर सकता है बीजे पी को तो हमारी आपकी जिम्मेदारी भी है भाती जनता पाटी का खाता नहीं खुले और फिर हर बात पर नरास किया जो बोलते थे कि सबका साथ सबका विकास होगा उन्होंने समाज में जहर घुलने का काम किया मैं अपने नजमानों से कहना चाहता हूँ हम लोगोंने बहुत काम किया लेकिन बीजे पि के लोग काम पर बोट नहीं मांगते मुना जाने क्या साजिश करेंगे सड़यन करेंगे आपके साथी को तोड़ लेंगे और उससे जाकर के संदेश देने का काम करेंगे इसले मेरी अपील है आपसे कि इनकी साजिश में नफस करकर के देश को बचाने का काम करना और अपनी पार्टी को मजबूत करकर एक एक संसत जिता करके भीदने का काम करना मैं एक बार फिर आदरें इमामताजी को बढ़ाई दूँगा तमाम नेताओं को बढ़ाई दूँगा कि देश को बचाने के लिए लोगतंत को बचाने के लिए और जो संविधानिक संस्था हैं उनको बचाने के लिए जो काम किया है उसके लिए मैं बढ़ाई देता हूँ और इसे एतिहासिक करकम जिसमें लाख और लाख लोग दिखाई दे रहे हैं शायद आखरी वाले को हम दिखाई भी नहीं दे रहोंगे लेकिन उसके बावजूद भी उसका जो तो साकम नहीं हो रहा है और इस कारकम जो सफल बनाने के काम किया मैं बढ़ाई देता हूँ मैं धन्यबाद देता हूँ मैं तो भाईका तरा अखिलिस को कहेंगे कि आप लोग यूपी से जिरो बना दो बिजेवी को पंगाल से हम लोग जिरो कर देंगे हम यह ऐसा संदे सकती हूँ आभी मैं अर्भीन केजरिवाल जी हमारा दिल्ली का चिप मिनिस्टर हमारा दोस्त है आपका लीडर है अर्भीन जी को बोलने के लिए रिक्वेस्ट करने चाहूंगी आज बंगाल के कोने कोने से आए हुए इतनी लाखों के संख्या में सभी भाईयों, बहनों, माताओं, बुजुर्गों, बच्चों आप सब लोगों को मेरा हाद जोड़ के नमस्कार, सब को मेरा प्रणाम पूरे देश के कोने कोने से आए हुए कई पार्टियों के नेतागन जो स्टेज पे बैठे हुए हैं, उन सब लोगों को भी मेरा हाद जोड़ के नमस्कार, सब को मेरा प्रणाम दोस्तो, मैं समझता हूँ कि आज भारत की राजनीती में एक बेहद महत्वपून और एतिहासिक दिन है पिछले पान साल में नरेंद्र मोदी जी और अमित्शा जी की जोड़ी ने इस देश